ये तो पूरा कंटेंट हमने आपका देख लिया, पेज भी देख लिया, इसके लिए भाई थैंक यू सो मच यार रिवील करने के लिए। बाकी Ihtesham भाई अब हम लोग बात करते हैं ना कि आप अभी के टाइम में Facebook पर कॉपी पेस्ट वर्क करके कितने पैसे बना रहे हो। एंड चलिए थोड़ा लाइव दिखाइए ताकि ऑडियंस भी देखकर यार पागल हो जाए।
ये आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं लाइव प्रूफ के साथ। मैं इसको थोड़ा सा जूम भी करता हूँ। यहाँ पर देखो ये लास्ट अट्ठाईस डेज का अर्निंग है और अगर मैं आपको एक दिन का अर्निंग दिखाऊंगा तो आज जो है ना बीस फर, बीस फरवरी 2024 है। मैं आपको 19 फरवरी का कल के दिन का मैं आपको अर्निंग दिखाऊंगा। तो यहाँ पर आप लोग चेक कर सकते हैं एक दिन का अर्निंग है एक सौ अड़तीस डॉलर।
बिल्कुल। बाकी ये भाई का सिर्फ एक पेज का अर्निंग है जिन्होंने इसको भाई रिवील किया है। बाकी भाई अभी के टाइम में आपके और ऐसे कितने सारे पेजेस है जहां से आप काफी अच्छा रेवेन्यू बना रहे हो। तो दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर जो हमारे गेस्ट है ये फेसबुक के ऊपर कॉपी पेस्ट वर्क करते हैं। एंड कॉपी पेस्ट वर्क की अगर बात करें तो ये रेसलिंग के ऊपर काम करते हैं, साथ ही में मूवी क्लिप हो गया और साथ ही में जो भी चाइनीज रील वगैरह होता है ना उसको कॉपी पेस्ट करके यार फेसबुक से महीने के लाखों रुपए कमाते हैं। एंड कमाल की बात यह है कि आज की इस वीडियो के अंदर पूरा भाई खुलासा होगा कि आप लोग भी फेसबुक से लाखों रुपए कैसे कमा सकते हो, आपको कहाँ से वीडियो उठाना है, कैसे उसको एडिट करना है और कैसे कॉपी पेस्ट करके फेसबुक पर अपलोड करना है ताकि आपके पेज के ऊपर कोई कॉपीराइट का भी दिक्कत ना आए। एंड आज की इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। एंड अगर आप लोग भी भाई ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हो, फेसबुक से पैसा कमाना चाहते हो, तो इस वीडियो में भाई एंड तक बने रहना। एंड दोस्तों अभी के टाइम में यार आपको तो पता ही है कि यूपी पुलिस का जो पेपर था भाई वो लीक हो गया है। और भाई तो चलो क्या ही करते हैं, आइए थोड़ा ऑनलाइन जानते हैं कि ऑनलाइन पैसे कैसे बना सकते हो आप लोग, क्योंकि भाई बैकअप प्लान होना भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। बाकी आज की इस वीडियो में हमारे साथ Ihtesham भाई हैं। एंड भाई आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पे।
सबसे पहले तो भाई आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे अपने चैनल पर बुलाया। मेरा नाम Ihtesham है और मैं पाकिस्तान से हूँ। पिछले तीन चार साल से मैं सोशल मीडिया के ऊपर काम करता हूँ, फेसबुक पर भी काम करता हूँ, यूट्यूब पर भी काम करता हूँ, कॉपी एंड पेस्ट के ऊपर भी काम करता हूँ और मेरा ओरिजिनल कंटेंट भी है, मैं ओरिजिनल कंटेंट के ऊपर भी काम करता हूँ।
ओके, बाकी दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि भाई से बहुत समय पहले हमारा बात हुआ था, उस टाइम भाई उतना अच्छा रेवेन्यू जनरेट नहीं कर पा रहे थे, बट अभी के टाइम में भाई ने काफ़ी अच्छा रेवेन्यू जनरेट किया भाई फेसबुक से। एंड अभी के टाइम में काफ़ी अच्छा वर्क कर रहे हैं फेसबुक के ऊपर। तो Ihtesham भाई सबसे पहले आपका थोड़ा इंट्रो हो जाए कि आप अभी के टाइम में कितने तरीकों से पैसे बना रहे हो।
भाई फ़िलहाल तो मैं यूट्यूब के ऊपर भी काम करता हूँ, फेसबुक के ऊपर भी काम का काम करता हूँ। यूट्यूब से भी मेरा फेसबुक यूट्यूब चैनल मोनेटाइज है और फेसबुक पेज फेसबुक पर भी मेरा दो पेजेस मोनेटाइज है, उसी के ऊपर भी मैं पैसे कमाता हूँ, यूट्यूब से भी मैं पैसे कमाता हूँ। तो फेसबुक और यूट्यूब दोनों पर जो है ना मेरा पे, पेज और चैनल मोनेटाइज है।
ओके भाई आप ये बताइए कि मोटा पैसा कहाँ से आ रहा है अभी के टाइम में?
फेसबुक से मैं फेसबुक के ऊपर काम करता हूँ कॉपी एंड पेस्ट के, और कॉपी एंड पेस्ट में बहुत ज़्यादा पैसे कमाता हूँ। और जो साथ ही मैंने आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी भेजा है तो वो भी आपने देखा है।
बिल्कुल।
फिलहाल जो है ना मैं फेसबुक के ऊपर काम करता हूँ और फेसबुक से काफ़ी ज़्यादा जो है ना मैं अर्निंग जो है ना जनरेट करता हूँ।
बिल्कुल। और दोस्तों आप लोग को भी पूरा अर्निंग लाइव रिफ्रेश करके दिखाएंगे भाई, क्योंकि आपको पता है कि YT ज्ञान यूट्यूब चैनल आप देख रहे हो तो यहाँ पर आपको सारी चीज़ें ट्रांसपेरेंट तरीके से दिखाई जाएंगी, ताकि यार आप लोग भी यहाँ से अर्न करना सीख सको कि आप लोग भी कैसे पैसे बना सकते हो। बाकी भाई सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि अभी के टाइम में आप टोटल कितने पेजों के ऊपर काम कर रहे हो?
फिलहाल मैं छः पेजेस के ऊपर काम करता हूँ। छः में से दो पेजेस मेरा मोनेटाइज है और दोनों पेजेस से ऊपर दोनों पेजेस से काफ़ी ज़्यादा जो है ना मुझे अर्निंग आती है और दोनों पेजेस मेरा मोनेटाइज है। इस तरह तो मैं तकरीबन मेरे पास बीस पच्चीस पेजेस है जिसमें मैं पाँच छः पेजेस यूज़ करता हूँ और पाँच छः पेजेस में मेरा मेरा जो है ना फ़िलहाल सिर्फ दो पेजेस मोनेटाइज है।
ओके, बाकी भाई मैंने आपका अर्निंग तो देखा यार, मैं खुद शौक था कि आप अभी के टाइम में इतना अच्छा रेवेन्यू जनरेट कर रहे हो, बट आपका जो ज़्यादा इनकम जहाँ से आ रहा है तो उस पेज के बारे में थोड़ा बताइए कि आप कंटेंट अपलोड कर रहे हो उस पर।
जिस पेज से मेरा ज़्यादा इनकम आती है तो उसके ऊपर मैं दो किस्म के कंटेंट को अपलोड करता हूँ और दोनों जो है ना टिकटॉक से टिकटॉक शॉर्ट रील्स होती है। एक एक जो है ना मैं टिकटॉक से डाउनलोड करता हूँ, दूसरे के दूसरा जो है ना मैं चाइनीज़ शॉर्ट रील्स डाउनलोड करता हूँ, इसको थोड़ा सा एडिट करता हूँ और अपने फेसबुक पेज के ऊपर अपलोड करता हूँ।
हम्म
साथ ही टिकटॉक पर जो लोग लाइव स्ट्रीमिंग करते हैं ना तो उसी से मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग करता हूँ, उसी को डाउनलोड करता हूँ, फिर उसको जो है ना मैं अपने फेसबुक पेज के ऊपर अपलोड करता हूँ। तो इससे मैं बहुत ज़्यादा पैसे कमाता हूँ। और आजकल टिकटॉक पर लोग लाइव स्ट्रीमिंग को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, तो लाइव स्ट्रीमिंग का जो वीडियोस होती है उसी को मैं अपने फेसबुक पेज के ऊपर अपलोड करता हूँ। दूसरे लोगों का लाइव स्ट्रीमिंग होती है, मैं उससे स्क्रीन रिकॉर्डिंग करता हूँ, उसको मैं डाउनलोड करता हूँ और अपने फेसबुक पेज के ऊपर अपलोड करता हूँ। बहुत ही ईजी तरीक़ाकार है।
ओके, बाकी भाई यहाँ पर अभी मैं आपका ये पेज देख पा रहा हूँ और दोस्तों ये जो भी आप ये पेज देख पा रहे हो, भाई ने अपना एक पेज भी रिवील किया है एंड इसका भी आपको लाइव अर्निंग भी रिफ्रेश करके दिखाएंगे। एंड यार एक एक दिन में हंड्रेड प्लस डॉलर ये बना रहे रेवेन्यू इस पेज से सिर्फ। तो अभी भाई जो आपका ये जो पेज है ये जिसपे फोर्टी फाइव के फॉलोअर्स है, अगर इस पे कॉन्टेंट की बात करें तो ये जो लाइव स्ट्रीम है आप इसको कहाँ से उठाते हो? एंड यार काफ़ी अच्छे व्यूज़ भी हैं। एंड अभी हम लोग दोस्तों बात करेंगे कि ये वीडियोस कैसे वायरल करते हैं और वायरल करने के क्या सीक्रेट्स होते हैं। बाकी भाई सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि आपका ये जो कंटेंट है आप इसको कहाँ से उठा रहे हो अभी के टाइम में?
कंटेंट तो मैंने आपको पहले भी बताया कि एक जो है ना मैं टिकटॉक से लाइव स्ट्रीमिंग वीडियोस होती है, मैं टिकटॉक को यूज़ करता हूँ तो वहाँ पर लोग वीडियोस अपलोड करते हैं, लाइव स्ट्रीमिंग करते हैं, तो उसी से मैं कभी स्क्रीन रिकॉर्डिंग करता हूँ, कभी वीडियो को डाउनलोड करता हूँ। दूसरा इसके लिए चाइना का एक एप्लीकेशन है, उसी के अंदर बहुत ज़्यादा अच्छा वीडियोज़ होती है।
हम्म।
जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि चाइना में लोग जो है ना फेसबुक को ज़्यादा यूज़ नहीं करते, तो वहाँ के लोगों का जो शॉर्ट रील्स होते हैं उसी को मैं डाउनलोड करता हूँ और अपने फेसबुक पेज के ऊपर अपलोड करता हूँ। तो एक चाइनीज़ शॉर्ट रील्स का एप्लीकेशन होते हैं और दूसरा टिकटॉक एप्लीकेशन है, तो इन दो एप्लीकेशन को मैं जो है ना फ़िलहाल यूज़ करता हूँ।
अच्छा, ये एप्लीकेशन हमें मिलेंगे कहाँ से, कैसे हमें इसको डाउनलोड करना है?
चाइना एप्लीकेशन को तो वैसे मुझे नाम याद नहीं है, लेकिन मैं आपको स्पेलिंग बताऊंगा, K U A I S H O U ये एप्लीकेशन है। आप स्क्रीन पर इसका स्पेलिंग भी जो है ना लोगों को बताए कि इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर। ये गूगल क्रोम पर मिलते हैं और प्ले स्टोर में नहीं है, तो आप लोगों ने गूगल क्रोम को ओपन करना है, वहाँ पर आपने सर्च करना है। दूसरा तो टिकटॉक है, तो टिकटॉक तो ऑलरेडी प्ले स्टोर के ऊपर मौजूद है और आजकल तो हर किसी के मोबाइल के अंदर टिकटॉक के एप्लीकेशन होते हैं, तो वहाँ से टिकटॉक का जो है ना आप, आप लोगों ने एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है प्ले स्टोर से।
हम्म।
और दूसरा जो चाइना का एप्लीकेशन है उसी को आप लोगों ने डाउनलोड करना है गूगल गूगल क्रोम से। आपने गूगल पर सर्च करना है और इसी को आपने डाउनलोड करना है।
ओके, बाकी दोस्तों अगर आप लोग को डाउनलोड करने में अगर कोई भी दिक्कत वगैरह आता है तो आप लोग हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हो। भाई से मैं वो ऐप का लिंक ले लूँगा, फिर ऐप ले लूँगा एंड वहाँ पर मैं शेयर कर दूंगा, तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा, तो आप लोग Telegram ज्वाइन कर सकते हो। बाकी भाई अब हम लोग बात करते हैं ना कि आपका ये जो वीडियोज़ हैं इन पर यार व्यूज़ काफ़ी तगड़े आ रखे हैं, तो क्या रीज़न है ऐसे, कहाँ से व्यूज़ आप लेकर के आते हो?
इसका तो बेसिकली मेन तरीक़ाकार ये है कि मैं जो वीडियो को अपलोड करता हूँ तो वो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रही है। मशहूर मशहूर लोग हैं जो कि टिकटॉक को यूज़ करते हैं और इसका फेसबुक पेज नहीं है, तो मैं ट्रेंडिंग में जो वीडियो चलती है फेसबुक टिकटॉक में तो उसी वीडियो से स्क्रीन रिकॉर्डिंग करता हूँ। तो इसमें बाकी शेयरिंग करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये लोग जो है ना जो टिकटॉक पर लाइव स्ट्रीमिंग करते हैं तो इसका ऑलरेडी डिमांड है फेसबुक पर। तो बस सिंपली मैं इससे स्क्रीन रिकॉर्डिंग करता हूँ और अपने फेसबुक पेज के अंदर अपलोड करता हूँ, कोई भी शेयरिंग मैं नहीं करता।
ओके।
अलबत्ता जो वीडियोस मैं अपलोड करता हूँ इसका दो तीन ग्रुप मैंने ज्वाइन किया है फेसबुक पर, मेरे पास मौजूद है, ऑटो अपलोड ग्रुप्स है, तो इसके अंदर मैं थोड़ा सा शेयरिंग करता हूँ। बाकी ये ऐसा वीडियोस है कि लोग इसको फुल वॉच करते हैं और आप सब लोग जानते हैं कि जब फेसबुक पर आपकी वीडियो के ऊपर ऐसा व्यूज़ आ जाए ताकि व्यूअर्स आपका वीडियो फुल वॉच करते हैं तो आपकी वीडियो का एवरेज टाइम ड्यूरेशन हाई होते हैं, और जब वीडियो का एवरेज टाइम ड्यूरेशन हाई होते हैं तो फेसबुक इसी वीडियो का रिकमेंडेशन हाई करते हैं और बहुत इजीली वीडियो को जो है ना फेसबुक पर वायरल करते हैं, इसको सजेस्टेड फॉर you में बेचते हैं, वीडियो का रिकमेंडेशन हाई करते हैं।
हम्म।
तो इसका मेन जो है ना रीज़न ये है कि लोग मेरे वीडियो को फुल वॉच करते हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो होती है और फुल वॉच करने से जो है ना या ज़्यादा वॉच करने से जो है ना वीडियो का एवरेज टाइम ड्यूरेशन जो है ना ये ज़्यादा होते हैं और इसकी वजह से मेरे वीडियोज़ वायरल होती है।
बिल्कुल भाई। आ, दोस्तों आप लोग भी अपने कंटेंट में यार ये चीज़ें ट्राई करो, आपको ऐसा हुक क्रिएट करना है ना कि ऑडियंस आपके कंटेंट पे रुके रहे, फिर देखो आपका जो कंटेंट है वो खुद ही वायरल हो जाएगा। एंड क्वालिटी वगैरह पे भी आपको ध्यान देना है। बाकी जैसा कि भाई का आप लोग व्यूज़ तो देख ही सकते हो यार, एक एक दिन में दो दो लाख व्यूज़ गए हैं, समझ सकते हो कितने ज़्यादा तगड़ा कंटेंट है। बाकी भाई अब हम लोग बात करते हैं ना कि ये तो पूरा कंटेंट हमने आपका देख लिया, पेज भी देख लिया, इसके लिए भाई थैंक यू सो मच यार रिवील करने के लिए, क्योंकि ये सारी चीज़ें हम लोग ट्रांसपेरेंट तरीके से दिखा रहे हैं। तो दोस्तों आप लोग का भी फर्ज बनता है भाई इस वीडियो पे एक लाइक करना और चैनल पे नहीं हो तो यार सब्सक्राइब भी कर सकते हो, बिल्कुल फ्री है। बाकी Ihtesham भाई अब हम लोग बात करते हैं ना कि आप अभी के टाइम में Facebook पर कॉपी पेस्ट वर्क करके कितने पैसे बना रहे हो। एंड चलिए थोड़ा लाइव दिखाइए ताकि ऑडियंस भी देखकर यार पागल हो जाए। और मैं तो देखा तो मुझे यार काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा कि आप काफ़ी अच्छा रेवेन्यू जनरेट कर रहे हो।
भाई मैं आपको लाइव प्रूफ के साथ दिखाऊंगा स्क्रीन रिकॉर्डिंग। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने अपने फेसबुक पेज के इनसाइट्स को ओपन किया है क्रोम ब्राउज़र के अंदर और यहाँ पर मैंने इनसाइट्स के अंदर अर्निंग पर अर्निंग पर क्लिक किया है। तो आप इसको यहाँ पर चेक कर सकते हैं कि लास्ट अट्ठाईस डेज़ का अर्निंग है चार सौ अठतीस डॉलर।
हम्म
ये आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं लाइव प्रूफ के साथ। मैं इसको थोड़ा सा जूम भी करता हूँ। यहाँ पर देखो ये लास्ट अट्ठाईस डेज़ का अर्निंग है चार सौ अठतीस डॉलर। और अगर मैं आपको एक दिन का अर्निंग दिखाऊंगा तो आज जो है ना बीस फर बीस फरवरी दो हज़ार चौबीस है।
हम्म
मैं आपको उन्नीस फरवरी का कल के दिन का मैं आपको अर्निंग दिखाऊंगा। तो यहाँ पर आप लोग चेक कर सकते हैं एक दिन का अर्निंग है एक सौ अठतीस डॉलर।
बिल्कुल।
यहाँ ग्राफ से आप लोग देख सकते हैं ग्राफ कितना ऊपर हो चुके हैं। एक दिन का अर्निंग है एक सौ अड़तीस डॉलर और लास्ट अट्ठाईस डेज का अर्निंग है चार सौ अठतीस डॉलर। तो ये मेरे फेसबुक पेज के लास्ट अट्ठाईस डेज का अर्निंग है। आप सब लोग इसको जो है ना चेक कर सकते हैं।
और दोस्तों ये इन स्ट्रीम एड्स का अर्निंग है भाई, आप लोग सारा कुछ ट्रांसपेरेंट तरीके से देख पा रहे हो। एंड भाई इस ट्रांसपेरेंसी के लिए एक लाइक तो बनता है, आप लोग भाई ज़रूर से कर देना। बाकी ये भाई का सिर्फ एक पेज का अर्निंग है जिन्होंने इसको भाई रिवील किया है। बाकी भाई अभी के टाइम में आपके और ऐसे कितने सारे पेजेस है जहां से आप काफ़ी अच्छा रेवेन्यू बना रहे हो?
वो तो ऑलरेडी हमने डिस्कस कर दिया कि मैं पाँच छः पेजेस के ऊपर काम करता हूँ, रेसलिंग के ऊपर भी काम करता हूँ, मूवीज़ के ऊपर भी काम करता हूँ, टिकटॉक के लाइव स्ट्रीमिंग के ऊपर भी काम करता हूँ, चाइनीज शॉर्ट रील्स के ऊपर भी काम करता हूँ। पाँच छः पेजेस के ऊपर मैं काम करता हूँ फिलहाल।
अच्छा Ihtesham भाई अभी के टाइम में आपका अगर ओवरऑल अर्निंग देखा जाए तो फेसबुक से आप पर मंथ कितना डॉलर का रेवेन्यू जनरेट कर रहे हो सभी पेजों का अगर मिला करके देखा जाए?
सभी पेजेस का अगर हम मिलाकर तो बाकी जितने भी पेजेस के ऊपर मैं काम करता हूँ इसका रेवेन्यू इतना ज़्यादा नहीं है जितना इस पेज का है, तो वो कम है, इस पेज का तो ज़्यादा है।
ओके
आप लोगों ने देख लिया लाइव प्रूफ के साथ मैंने दिखाया कि लास्ट अट्ठाईस डेज का अर्निंग चार सौ अड़तीस डॉलर है, तो इसी से कम अर्निंग है।
हम्म
बाकी पेजेस का अगर हम अंदाज़ा लगाए तो मंथली तकरीबन छः सात सौ आठ सौ डॉलर बनती है।
क्या बात है। बाकी Ihtesham भाई आपको क्या लगता है कि ऑडियंस अभी जो ये वीडियो देख रही है अगर उनको भी स्टार्ट करना है तो उनको किस टाइप के कंटेंट के ऊपर काम करना चाहिए? अभी के टाइम में 2024 में कौन सा कंटेंट या फिर कैटेगरी बेस्ट रहेगा?
कैटेगरी तो कंटेंट तो हर किस्म कंटेंट जो है ना फेसबुक पर वायरल होती है। इसके लिए जिस तरह मैंने आपको बताया कि आप लोगों ने ऐसे कंटेंट को क्रिएट करना है ताकि आपका ऑडियंस आपके वीडियो को फुल वॉच करे। आप जिस कंटेंट के ऊपर भी काम करते हैं लेकिन आप लोगों ने ऐसे कंटेंट के ऊपर काम करना है, ऐसे वीडियो आप लोगों ने क्रिएट करना है। वो जो भी कंटेंट होगा ये डिपेंड आप पर करते हैं। आप जिस कंटेंट के ऊपर अच्छा सा काम करते हैं, आप आप जिस कंटेंट को सही तरीके से जानते हैं तो आप लोगों ने वही कंटेंट के ऊपर काम करना है। लेकिन इसमें मेन बात यह है कि आप लोगों ने वीडियो को ऐसे अपलोड करना है ताकि आपके वीडियो के ऊपर स्ट्राइक ना आ जाए। आपने ये चेक करना है कि आपकी वीडियो के अंदर कॉपीराइट क्लेम है या नहीं है।
बिल्कुल।
तो आप जिस कंटेंट के ऊपर भी काम करते हैं, पहला बात तो ये है कि आप लोगों ने कंटेंट ऐसा क्रिएट करना है ताकि लोग आपकी वीडियो को फुल वॉच करें या ज़्यादा वॉच करें, ताकि आपकी वीडियो का एवरेज टाइम ड्यूरेशन ज़्यादा हो जाए। दूसरा मेन बात यह है कि आप लोगों ने जब वीडियो को अपलोड करते हैं तो अपलोड करते वक्त आपने इसको चेक करना है कि आपकी वीडियो के अंदर कॉपीराइट क्लेम कितना है, और आप लोगों ने देखना है कि अगर आपकी वीडियो के अंदर कॉपीराइट क्लेम है तो आपने इसको अपलोड करना है या अपलोड नहीं करना।
बाकी Ihtesham भाई, जैसा कि आपने बताया कि कॉपीराइट से मतलब बचना है, तो दिक्कत क्या होता है ना, जब ऑडियंस कॉपी पेस्ट कंटेंट के ऊपर काम करती है तो उनके पेज के ऊपर सबसे बड़ा दिक्कत यह आता है कि उनके पेज के ऊपर पॉलिसी इशू आ जाता है या फिर कॉपीराइट क्लेम या फिर स्ट्राइक आ जाता है। तो इनसे उनको कैसे बचना है, आप कुछ ऐसे कमाल के टिप्स बताइए जिससे कि ऑडियंस इन सब चीज़ों से बच पाए।
जिस तरह मैंने आपको बताया कि जब आप लोग वीडियोस को अपलोड करते हैं तो वहाँ पर फेसबुक आपको बताते हैं कि आपके वीडियो के अंदर इतना कॉपीराइट क्लेम है, पाँच सेकंड है, दस सेकंड है, आपको ये भी बताते हैं कि कहाँ पर कॉपीराइट क्लेम है, तो आपने इसको चेक करना है।
हम्म।
अगर फॉर एग्जांपल एक मिनट से लेकर दो मिनट तक आपकी वीडियो के अंदर कॉपीराइट क्लेम है तो फेसबुक आपको बताते हैं कि आपने इसी को कट करना है, तो तब आपने इसको अपलोड करना है। तो फिर आप लोगों ने वीडियो को एडिट करना है और जहां पर फेसबुक ने आपको मेंशन किया है कि यहां से लेकर यहां तक आपकी वीडियो के अंदर कॉपीराइट क्लेम है तो आप लोगों ने एडिटर के थ्रू जो है ना इसी को कट करना है, फिर आपने अपलोड करना है, तो कोई भी कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं आएगा। कॉपीराइट स्ट्राइक तो तब आते हैं जब आप किसी ऐसे बंदे का वीडियो अपलोड करते हैं जिसके पास राइट्स मैनेजर होती है, तो फिर वो आपको स्ट्राइक भेज सकते हैं। लेकिन जब आप लोग वीडियो को अपलोड करते हैं तो अपलोड करते वक्त आपने इसको चेक करना है, अगर कॉपीराइट क्लेम शो करते हैं तो कितना है, जितना फेसबुक आपको शो करते हैं तो आप लोगों ने उसी को कट करना है, तो तब आप लोगों ने उस वीडियो को अपलोड करना है। अगर आप वैसे फेसबुक एप्लीकेशन से डायरेक्ट अपलोडिंग करते हैं तो किसी भी वक्त आपकी वीडियो के ऊपर स्ट्राइक आती है, तो आपने आप लोगों ने कभी भी फेसबुक एप्लीकेशन से डायरेक्ट वीडियो को अपलोड नहीं करना, आप लोगों ने अपलोड करना है क्रोम ब्राउजर में क्रिएटर स्टूडियो से। अगर आप क्रिएटर स्टूडियो क्रिएटर स्टूडियो से वीडियो को अपलोड करते हैं तो वहाँ पर फेसबुक आपको शो करते हैं कि इसमें कितना कॉपीराइट क्लेम है, कितना परसेंट है।
हम्म।
तो जब आप आपको फेसबुक ये शो करे तो इसके बाद आपने उसी को ख़त्म करना है, फिर आपने वीडियो को अपलोड करना है, तो फिर कोई भी स्ट्राइक आपके वीडियो के ऊपर नहीं आएगा और सौ परसेंट आप लोग उससे पैसे कमा सकते हैं बहुत आसानी के साथ।
क्या बात है। तो दोस्तों यहाँ पर खुलासा भाई हो चुका है और इस चीज़ को लेकर के काफ़ी सारे लोग को डाउट रहता है कि यार कॉपीराइट स्ट्राइक से कैसे बचे, तो भाई ने पूरा प्रोसेस बताया, इस बात के लिए भाई लाइक बनता है। आ, बाकी Ihtesham भाई, काफ़ी सारे लोग कमेंट ऐसे भी करते हैं ना कि जैसे हम लोग अपना कॉपी पेस्ट वाला कंटेंट अपलोड करते हैं तो वो वीडियो ब्लॉक हो जाता है, फिर ऑटोमेटिक तरीके से डिलीट हो जाता है, तो ऐसा उनके साथ क्यों होता है और इससे हम लोग कैसे बच सकते हैं?
वो भी यही सेम तरीक़ाकार है जिस तरह मैंने पहले आप आपने जो क्वेश्चन किया है इसके जवाब में मैंने ये क्लियर कर दिया कि आपने इसको देखना है। जब आप लोग वीडियो को अपलोड करते हैं, ये तो इस तरह होता है कि जब आप किसी ऐसे ओनर का वीडियो अपलोड करते हैं जो कि उन्होंने ऑटोमेटिक ब्लॉक फेसबुक में ऑन की है, जब किसी के पास राइट्स होती है फेसबुक में तो वो अपने वीडियो के अंदर ये ऑप्शन ऑन करते हैं कि मेरा वीडियो अगर कोई बंदा जो है ना अपलोड करते हैं तो वो ऑटोमेटिक ब्लॉक करवा दे, तो फेसबुक इसको डायरेक्ट ऑटोमेटिक जो है ना ब्लॉक करते हैं।
हम्म।
इसमें तो कुछ भी नहीं हो सकता, अगर आपका वीडियो कोई ब्लॉक करेगा तो आपके पेज के अंदर कोई भी वायलेशन ऐड नहीं होगा, इसका कोई भी नुकसान नहीं है। नुकसान है कॉपीराइट स्ट्राइक का, कम्युनिटी स्टैंडर्ड वायलेशन का। अगर आप लोग ऐसे कंटेंट को अपलोड करें जिसके ऊपर कॉपीराइट स्ट्राइक आ जाए या कम्युनिटी स्टैंडर्ड स्ट्राइक आ जाए तो इसका फिर नुकसान होते हैं और फिर आप लोगों ने 90 डेज़ वेट करना है, तो 90 डेज़ के बाद आपके पेज से वो मसला ख़त्म होगा। लेकिन अगर आपका वीडियो ब्लॉक होते हैं तो ब्लॉक होने का कोई टेंशन आपने नहीं लेना, क्योंकि अगर आपका वीडियो ब्लॉक हो जाए तो आपके पेज के अंदर कोई भी इशू फिर नहीं आएगा।
ओके अ, बाकी भाई काफ़ी सारे लोग ग्रुप्स वगैरह के बारे में पूछते हैं, तो क्या आप अपनी वीडियोस को वायरल वगैरह करने के लिए किसी ग्रुप का हेल्प लेते हो या सारा ऑर्गेनिक तरीके से व्यूज़ आ रहे हैं?
व्यूज़ तो बेसिकली ऑर्गेनिकली तरीके से आते हैं, जिस तरह मैंने आपको बताया कि मैं 2-3 ग्रुप्स के अंदर शेयरिंग करता हूँ, लेकिन इसका भी कोई ज़रूरत नहीं होती क्योंकि ऑर्गेनिकली व्यूज़ मेरे फेसबुक पेज के ऊपर आते हैं तो मैं शेयरिंग नहीं करता।
हम्म।
लेकिन अक्सर लोग एक गलती करते हैं कि जब शेयरिंग करते हैं तो अपने एडमिन अकाउंट से शेयरिंग करते हैं और इसी से फेसबुक पेज के अंदर बहुत ज़्यादा मसले आते हैं।
ओके। हम्म।
लिमिटेड ओरिजिनलिटी ऑफ कंटेंट का मसला, अनओरिजिनल कंटेंट का मसला, ये तो बेसिकली इससे ये ज़ाहिर होते हैं कि आप लोग कॉपीराइट वीडियोज़ को अपलोड करते हैं। लेकिन ये अक्सर एडमिन आईडी से अगर लोग शेयरिंग करते हैं तो उसी की वजह से भी आपके पेज के अंदर एलओसी आ सकता है। तो इसके लिए आप लोगों ने फेक अकाउंट्स को क्रिएट करना है और फेक अकाउंट से आप लोगों ने शेयरिंग करना है, तो फिर आपके पेज के अंदर कोई भी दिक्कत नहीं आएगा।
बिल्कुल, ये काफ़ी बड़ा प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपने बता दिया। काफ़ी सारे लोग यही गलती करते हैं कि जो पेज है भाई उसी से शेयरिंग वगैरह करने लगते हैं, तो ऐसा नहीं करना है, उसके लिए आपको अलग से अपना एक अकाउंट बना करके उससे शेयरिंग देना है। बाकी Ihtesham भाई काफ़ी सारे लोग ना ये मेरे से पूछते हैं, और हो सकता है कि आप भी अच्छा खासा अर्न कर रहे हो फेसबुक से, तो आपसे भी काफ़ी सारे लोग यही पूछते होंगे कि यार अगर हम आज अपना एक फेसबुक पेज, अ, स्टार्ट करते हैं एंड उसके ऊपर कॉपी पेस्ट वर्क करना स्टार्ट करते हैं तो कितने दिनों के बाद हमारे पैसे बनने शुरू होंगे?
देखो, जब लोग जो है ना फेसबुक पेज के ऊपर नया काम स्टार्ट करते हैं तो इसके लिए आपने तो 30 दिन बिल्कुल वेट करना है, क्योंकि 30 दिन ओल्ड पेज अगर नहीं है तो वो फिर मोनेटाइज नहीं होता। ये फेसबुक का रूल्स है। अगर आप लोग अपने फेसबुक पेज को मोनेटाइज करना चाहते हैं तो आप लोगों ने 30 दिन ओल्ड पेज के ऊपर काम स्टार्ट करना है, 30 दिन आपने यही वेट करना है। इसके बाद जितना जल्दी आप लोग अपने जो है ना वॉच टाइम को कंप्लीट करते हैं, अगर आप ऐसे कंटेंट के ऊपर काम स्टार्ट करें ताकि लोग आपके वीडियो के अंदर इंटरेस्ट होते हैं, तो एक हफ्ते के अंदर भी आप लोग अपने फेसबुक पेज को मोनेटाइज कर सकते हैं और 7 दिन के अंदर भी आप लोग Facebook Se Paise Kaise Kamaye सकते हैं। लेकिन इसके लिए फिर आप लोगों ने 30 दिन ओल्ड पेज के ऊपर काम स्टार्ट करना है। अगर आपके पास ऐसा पेज है जो कि 30 दिन ओल्ड है तो एक हफ्ते के अंदर भी आप लोग अपने फेसबुक पेज को मोनेटाइज कर सकते हैं, क्योंकि फेसबुक पेज के अंदर जो मुश्किल काम है वो 5000 फॉलोअर्स और 60,000 मिनट्स वॉचिंग टाइम है।
हम्म।
लेकिन ये 5000 फॉलोअर्स और 60,000 मिनट्स वॉचिंग टाइम 24 घंटे के अंदर भी कंप्लीट हो सकता है।
बिल्कुल। अ, बाकी अ, काफ़ी सारे लोग के ना, हाँ, यहाँ पर वॉच टाइम भी कंप्लीट हो जाते हैं बट फॉलोअर्स नहीं बढ़ पाते हैं, तो काफ़ी सारे लोग ऐसे कमेंट भी करते हैं कि फॉलोअर्स बढ़ाने का कोई ट्रिक बताइए।
देखो, फॉलोअर्स बढ़ाने के लिए अक्सर लोग जो है ना, आ, थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को यूज़ करते हैं, थर्ड पार्टी वेबसाइट को यूज़ करते हैं, तो ये बहुत बड़ा गलती करते हैं। जब भी आप लोग अपने फॉलोअर्स को कंप्लीट करना चाहते हैं तो आप लोगों ने ऑर्गेनिकली तरीके से अपने फॉलोअर्स को कंप्लीट करना है।
हम्म।
पहला, आपने अपने वीडियो को जो है ना वायरल करना है और वीडियो को वायरल करने के लिए आप लोगों ने अपने कंटेंट के ऊपर मेहनत करना है, आपने अच्छा वीडियो क्रिएट करना है।
हम्म।
जब आपका एक वीडियो वायरल हो जाए तो बहुत आसानी के साथ फॉलोअर्स और वॉच टाइम आते हैं और बहुत जल्दी आपका पेज ग्रो होते हैं।
बिल्कुल।
तो इसके लिए दोस्तों आप लोगों ने कभी भी जो है ना फेक फॉलोअर्स को नहीं ख़रीदना, आपने Facebook पर फॉलोअर्स ख़रीदना नहीं है, जस्ट आपने अपने कंटेंट के ऊपर फोकस देना है, अपने वीडियो के ऊपर आपने फोकस देना है, तो बहुत जल्दी से आप लोग अपने फॉलोअर्स को भी जनरेट कर सकते हैं, अपने जो है ना वॉच टाइम को भी इंक्रीज़ कर सकते हैं बहुत आसानी के साथ।
बिल्कुल। आ, बाकी Ihtesham भाई वीडियो के एंड में अगर आप जो Facebook पे काम करना चाहते हैं तो अगर आप उनके लिए कुछ ऐसे कंटेंट आइडियाज़ के बारे में बताना चाहो कि हाँ अगर वो लोग इस टाइप के कंटेंट को स्टार्ट करते हैं तो वो यहाँ से जल्दी ग्रो कर सकते हैं एंड अर्निंग भी करना स्टार्ट कर सकते हैं।
इसके लिए आजकल जो सबसे आसान तरीक़ाकार है वो है चाइनीज़ शॉर्ट रील्स। अगर लोग इसी के ऊपर काम स्टार्ट करें तो बहुत जल्दी वायरल होते हैं, क्योंकि चाइना में आप सब लोग जानते हैं कि वहाँ पर फेसबुक बैन है, तो लोग अगर चाइना शॉर्ट रील्स के ऊपर काम स्टार्ट करें तो वो उससे बहुत ज़्यादा पैसे कमा सकते हैं।
हम्म।
चाइनीज़ का जो शॉर्ट रील्स का एप्लीकेशन होते हैं तो वो अभी मेरे जहन में नाम याद नहीं है, जिस तरह मैंने आपको स्पेलिंग बताया कि आपने उसी स्पेलिंग को सर्च करना है।
ओके, बाकी भाई हमने काफ़ी कुछ चीज़ें बात कर ली यार फेसबुक के बारे में। अब थोड़ा आपके बारे में बात करते हैं कि आपका जो फ्यूचर प्लान है फेसबुक को लेकर के वो क्या-क्या चीज़ें हैं?
यार मैं तो फेसबुक के ऊपर ऑलरेडी काम करता हूँ, जिस तरह मैंने आपको बताया स्टार्ट में सिर्फ सोशल मीडिया के ऊपर काम करता हूँ, यही मेरा पहले से भी काम है और जो है ना आइंदा के लिए भी मैं ये, मेरा यही इरादा है कि मैं सोशल मीडिया के ऊपर काम जारी रखूँगा और फेसबुक से मैं पैसे कमाऊँ, क्योंकि मेरा काम यही सोशल मीडिया है और सोशल मीडिया के अलावा मेरा और कुछ भी काम नहीं है, क्योंकि मेरा जो एजुकेशन करियर है वो भी ख़त्म हो चुके हैं, तो फिलहाल मैं सोशल मीडिया के ऊपर काम करता हूँ।
अ, बाकी फेसबुक पर और आप किस किस टाइप के कंटेंट के ऊपर काम करने वाले हो, अ, अगर आपके कुछ ऐसे आइडियाज़ हो या फिर प्लान्स हो तो थोड़ा सा अगर आप रिवील करना चाहें।
फ्यूचर के लिए तो मैं दोबारा से जो है ना मैंने रेसलिंग को छोड़ा है फिलहाल, तो मैं रेसलिंग के ऊपर फिर से भी काम स्टार्ट करता हूँ। इसके साथ साथ जो चाइनीज़ शॉर्ट रील्स है इसके लिए मैं एक अल-, अलग पेज बनाऊंगा, क्योंकि वही कंटेंट का बहुत ज़्यादा डिमांड है फेसबुक पर, तो उसी के ऊपर भी मैं काम करता हूँ इंशाल्लाह आइंदा। और इसके साथ साथ जो है ना मेरा जो ओरिजिनल कंटेंट है इसके ऊपर भी मैं काम करता हूँ, क्योंकि मेरा जो ओरिजिनल कंटेंट होते हैं उसी का भी तकरीबन पच्चीस हज़ार फॉलोअर्स कंप्लीट हो चुका है, छब्बीस हज़ार, तो उसी के ऊपर भी मैं काम करता हूँ और कॉपी पेस्ट को मैं जो है ना फिर जारी रखूँगा आइंदा के लिए।
ओके, बाकी Ihtesham भाई थैंक यू सो मच यार, काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा आपसे बातें करके एंड इस वीडियो के अंदर आपने काफ़ी कुछ चीज़ें बताई। बाकी वीडियो के एंड में अगर आपको और कुछ भी चीज़ें कहना हो तो आप प्लीज़ शेयर कर सकते हैं।
अच्छा, अगर कोई बंदा फेसबुक से पैसे कमाना चाहते हैं तो बहुत इजीली आप लोग कमा सकते हैं। जस्ट आपने स्मार्ट वर्क करना है, आपने कम काम करना है लेकिन स्मार्ट वर्क कर आप लोगों ने करना है। जिस तरह हमने डिस्कस कर दिया कि आपने अपने कंटेंट के ऊपर जो है ना फोकस देना है, तो अच्छा सा कंटेंट आप लोगों ने क्रिएट करना है ताकि लोग आपकी वीडियो के अंदर इंटरेस्ट हो जाए और आपकी वीडियोस के ऊपर ऑर्गेनिकली व्यूज़ आ जाए। तो जस्ट आपने जो है ना स्मार्ट वर्क करना है तो आप बहुत ज़्यादा पैसे कमा सकते हैं और टेंशन आप लोगों ने नहीं लेना, क्योंकि फेसबुक से पैसा कमाना या सोशल मीडिया से पैसा कमाना बहुत ईजी है, इसमें मुश्किल कुछ भी नहीं है।
बिल्कुल भाई। बाकी दोस्तों वीडियो के एंड में आपसे यही कहूंगा कि अगर आप लोग डब्ल्यू डब्ल्यू ई कंटेंट यानी रेसलिंग का कंटेंट के बारे में जानना चाहते हो तो आप लोग हमारा लास्ट वाला वीडियो चेकआउट कर सकते हो, हमने अमान भाई के साथ किया था। यहाँ पर वीडियो का लिंक आ रहा होगा, इसको क्लिक करके देख सकते हो। नहीं तो अगर आपको जानना है कि वेबसाइट से पैसे कैसे कमाते हैं तो ये वाला वीडियो भी चेकआउट कर सकते हो। बाकी चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे एक और नए नेक्स्ट धमाकेदार वीडियो में। तब तक के लिए जय श्री राम और भाई चैनल को यार सब्सक्राइब जरूर से कर लेना।